Press the bell icon on the YouTube app and never miss.
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है JAI HIND Reactions पे। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज की इस इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग वीडियो में आप देखेंगे Pakistan से मशहूर पत्रकार Arzoo Kazmi को, जिनके स्पेशल गेस्ट होंगे Sajid Tarar साहब, जो कि एक जबरदस्त जियोपॉलिटिकल एक्सपर्ट हैं और खासकर भारत और Pakistan के रिश्तों पे बहुत ही जबरदस्त नॉलेज और गहरी पकड़ रखते हैं। और ये दोनों चर्चा करेंगे हमारे प्यारे देश भारत के बारे में। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा, तो इसे अंत तक देखें और चैनल पे नहीं है तो चैनल को subscribe कर दें ताकि हम आपके इसी लेटेस्ट और नॉलेजेबल वीडियोस लाते रहें। तो चलिए पहले ये वीडियो देखते हैं और अंत में इसके बारे में बात करेंगे। जय हिंद, जय भारत।
अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं Arzoo Kazmi और आप देख रहे हैं Point of View. हमारे साथ हैं जी Sajid Tarar साहब। बहुत शुक्रिया सर कि आज आप आए। Thank you so much
Thank you so much
sir. आज फोर्टीन अगस्त और फिफ्टीन अगस्त दोनों का ही जिक्र करेंगे और दोनों ही कंट्रीज को आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, मैं आज 14 अगस्त पे पाकिस्तानियों को मुबारकबाद देना चाहूंगा, 15 अगस्त को अपने भारतीय भाइयों को, बहनों को मुबारकबाद देना चाहूंगा। लेकिन मेरे जहन में आज कई सवालात हैं। अफसोस के साथ ये मैं कहूंगा कि मुबारकबाद तो मैंने दे दी, लेकिन ये मैं पूछना चाहूंगा, बल्कि तीसरा एक मुल्क भी जो एक यूनाइटेड इंडिया का हिस्सा था बांग्लादेश, आज उसको भी मैं इंक्लूड ही करना चाहता हूं इसमें, क्योंकि वो भी आज के दिन ही ये चीजें चीज सारी क्रिएट की गई थी। मेरा क्वेश्चन ये होगा बिलखसूस पच्चीस करोड़ चौबीस करोड़ लोग पाकिस्तानियों से पूछना चाहूंगा कि क्या आप आजाद हैं? क्या आपने Pakistan वाकई बनाया है? आप आज कहां खड़े हैं? क्या कायदे आजम यही Pakistan चाहते थे? क्या का कायदे आजम का विजन ये था कि आप एक फनेटिक स्टेट हो, आप जिहादी बने और गले काटते रहे? यही क्या एक फाउंडेशन थी Pakistan की? और फिर उसके बाद मैं आखिर में मैं ये बात करना चाहूंगा कि कल डान के अंदर एक पाकिस्तानी एक pakistani एक्टर हैं, निमरा खान उनका नाम है। कल डान के ऊपर उनका दो वाकयात मैं कहना चाहूंगा। कल उन्होंने योम आजादी के हवाले से एक बड़ी स्टेटमेंट दी जिसमें वो रोई है। डिफेंस कराची एक बहुत पॉश एरिया है जहां पे वो अपने घर से नीचे अपने किसी फैमिली मेंबर की गाड़ी का इंतजार कर रहे थे, तो कुछ लोगों ने गन पॉइंट पे उनको अगवा करने की कोशिश की और चार मुसल्ला गार्ड जो थे वो आसपास दूसरे घरों की जो हिफाजत कर रहे थे वो देख रहे थे, लेकिन उन्होंने इंटरफेयर नहीं किया। लोग आसपास से गुजरते रहे, किसी ने उनकी अगवा की कोशिश को, वो चलाती रही तो किसी ने उनको रोकने की कोशिश नहीं की, तो भाग कर वो सड़क पर गई। एक गाड़ी थी जो गुजर रही थी, उसके सामने आई चलती गाड़ी के, तो उन्होंने रोक के उनको अपनी गाड़ी में बैठाया, तो वो तब उनकी अगवा की कोशिश नाकाम हुई। लेकिन कल वो टीवी पे आकर रोई हैं और उन्होंने आके उस इंस्टाग्राम पे, निमरा खान उनका नाम है, इंस्टाग्राम पे उन्होंने कहा, उन्होंने कहा आपकी बच्ची, बीवी, बहन, माँ घर से बाहर नहीं निकल सकती दिन दिहाड़े भी, और वो सेफ नहीं है, तो आपके झंडे उठा के तो सड़कों पे यौम आजादी के नारे लगाना क्या मौजू नहीं है? क्या ये आज आप आपने कायदे आजम की या डिवीजन जो आप चाहते थे उसको आपने जस्टिफाई कर लिया? आपने इस्लाम के नाम पर जो किया है, आप एक इस्लामी एक, एक कंट्री हो सकते हैं जहां 51 परसेंट पॉपुलेशन महफूज नहीं है कि दिन के टाइम भी बाहर निकले और कोई दिन दिहाड़े उसको अगवा करने की कोशिश करे, रेप करने की कोशिश करे और आप पास से गुजर जाते हैं। क्या यही पाकिस्तान है? ये क्वेश्चन है। अब उसके बाद मैं कुछ मजीद इस पे जो बोलना चाहूंगा कि आपकी आज की स्टेट ऑफ पाकिस्तान क्या है, आज आप कहां खड़े हैं, आप कौन हैं? क्या अरशद नदीम आपके अगले वजीर आजम होंगे? उनसे ये क्वेश्चन लाहौर एयरपोर्ट पे किया गया है, उन्होंने जवाब नहीं दिया उसका। क्या अरशद नदीम क्वालिफाई करते हैं पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर बनने के लिए? ये दूसरा सवाल है। लेकिन इस दूसरे सवाल के अंदर जवाब भी इसी के अंदर है कि पाकिस्तान में प्राइम मिनिस्टर होने के लिए आपका अच्छा कद हो, आप सफेद रंग हो, आपका बाल आपके खूबसूरत हो और आप पॉपुलर हो, क्रश हो आप, तो आपके अकल होना ये जरूरी नहीं। उस खाने से बिल्कुल आप पैदल भी हो तो फिर भी चलेगा। लेकिन एक तो ये सवाल है, अरशद नदीम आपके अगले वजीर आजम है, ख्वाब दो जर्नलिस्ट ने पूछ लिया क्वेश्चन, it means के लोगों के जहन में तो है। आपके टीवी एंकर भी मुसलसल ये कह रहे हैं कि पीटीआई उसको एज ए थ्रेट ले रही है। फिर उसके बाद दूसरा आगे चलते हैं कि आप आज कहां खड़े हैं, कि आप क्या आप एक बहसी आप कौम हैं, क्या आप एक कंट्री हैं, आप इस इन सारी चीजों की डेफिनेशन में पूरे उतरते हैं और सॉवरेंटी आपकी मौजूद है। अब मैं लफ्ज आजादी को डिफाइन करने की कोशिश करूंगा कि आपका बजट जो है वो आईएमएफ बनाता है वॉशिंगटन डीसी में। ये मैं नहीं कह रहा हूं, आपके फाइनेंस मिनिस्टर की स्टेटमेंट है और आपके प्राइम मिनिस्टर की स्टेटमेंट है। क्या आजाद कौमों के बजट बाहर से बन के आते हैं? क्या आजाद कौमों की फॉरेन पॉलिसी नहीं होती? क्या रिट ऑफ गवर्नमेंट आपकी वहां पे मौजूद है? क्या चारों सूबे आपकी फेडरेशन पे एग्री कर रहे हैं? ये मैं सवाल आपसे कर रहा हूं। अली अमीन गंडापुर साहब ने अगले दिन सवाबी के अंदर, सवाबी के पी के जो खैबर पख्तूनख्वा का एक सूबा है, वहां पे जलसे में उन्होंने कहा, क्या कहा था उन्होंने? कहा था मैं इस्लामाबाद पे हमला आऊंगा, इस्लामाबाद किसी के बाप की हिम्मत है तो मुझे रोक के दिखाए। एक सवाल। दूसरा, आईएसपीआर ने जब प्रेस कॉन्फ्रेंस की है तो उसका जवाब भी उन्होंने वो चैलेंज किया, जवाब नहीं दिया, धमकी दी। उन्होंने कहा है प्रेस कॉन्फ्रेंस ना करो, जाके खान से माफी मांगो, वो तुम्हें माफी दे देगा, वो बहुत अजीम आदमी है, वो तुम्हें माफी दे देगा। ये एक खबर। दूसरा, आज जब आज की एक खबर है, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के अंदर एक बेल्जियम की खातून है, इस्लामाबाद में उनके हाथ बांध के घर के अंदर ले जाकर उनको रेप किया गया इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान। और आज वो चीखती फिर रही है इंसाफ के लिए इस्लामाबाद में, आज की खबर। क्या आप सिर्फ इस्लाम को एक टूल के तौर पे इस्तेमाल करते हैं या वाकई ही आप मुसलमान हैं? ये भी एक क्वेश्चन है। मुर्शद पाक आपको कहते हैं कि ये जमहूरियत नहीं, ये सियासत नहीं जिहाद है, तो आप सारे जिहाद में हैं। आज बल्कि दो सवाल, एक इस इन्हीं सवालों में से दो सवाल मजीद पूछना चाहूंगा। एक, आपने अपनी आजादी को दो चीजों के साथ मशरूत कर दिया है, ये आपकी खबर है, ये मेरी खबर नहीं है, आपका इस वक्त मीडिया पे चीजें चल रही हैं। एक तो उन्होंने कहा कि जब तक कश्मीर और फलस्तीन आजाद नहीं होगा Pakistan आजाद नहीं होगा, एक खबर ये। दूसरी खबर चल रही है, कहते हैं खान आजाद नहीं तो Pakistan आजाद नहीं। तो फिर आप क्या है? आज एक दूसरे को किस चीज की मुबारकबाद दे रहे हैं आप? तीसरी बात जो मैं मजीद कहूंगा, मैं दुख, मैं मैं एक ऐसा पाकिस्तानी हूं, एक ऐसा मुझे भारतीय कह लें, पाकिस्तानी कह लें, एक इंसान कह लें, जो मर्जी कह लें, कि आज मुझे दुख है, आज भी अगर बांग्लादेश में कोई हिंदू मरता है तो मुझे दुख है उस पर। आज भी अगर कोई भारत के अंदर इस मुसलमान होने की वजह या क्रिश्चियन या सिख होने की वजह से किसी के साथ ज्यादती होती तो मुझे दुख होता। क्या आज भी आप 1947 को बार बार इन तीन मुल्कों में रिपीट कर रहे हैं कि नहीं कर रहे? कर रहे हैं। फेथ बेस एक दूसरे से नफरतें कर रहे हैं, नहीं कर रहे? कर रहे हैं। तो फिर आप आजाद किस तरह है? तरक्की क्या किया? क्या तरक्की किया? कोई तरक्की नहीं किया। और लेकिन उसमें मजीद इस चीज पे मैं जो आगे बोलना चाहूंगा कि आज आप अगर पूछा जाए, आपसे पूछा जाए कि आप कौन हैं, क्या आपने Pakistan बनाया या नहीं बनाया, आप अरब हैं, आप अफगानी हैं, आप कौन हैं, आपकी डेस्टिनेशन क्या है, आप कहां पहुंचना चाहते हैं, हिस्ट्री क्यों नहीं पढ़ते आप? अगर हिस्ट्री के और खोलें तो वही उन्हीं में से आपको जवाब मिल जाएंगे, ना आप अरबी हैं, ना आप पठान हैं, ना आप अफगानी हैं,
ना तुर्की हैं,
ना तुर्की हैं। आप कौन हैं? आप क्यों नहीं पहचानने की कोशिश करते कि आप कौन हैं? जिहाद जिहाद जो आप रट लगाते हैं ये आपके खून में नहीं है। आपके आबाओ अजदाद ने जिहाद का पता ही नहीं, उनको स्पेलिंग ही नहीं आते थे भाई जिहाद क्या चीज है। आज भी मुर्शद पाक को जलसा करना पड़ता है इस्लाम के नाम पर, तो वहां पे गाने लगाने पड़ते हैं, लड़कियां बुलानी पड़ती है। गाना क्या होता है? ਅੱਜ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਦੇ ਜਲਸੇ ਚ ਨੱਚਣ ਨੂੰ ਜੀ ਕਰਦਾ ਹੈ।
आज जिहाद आप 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 क्यों खराबी करते? आप एक पार्टी करने वाली कौम है और इन्वेडर्स के सामने लेट जाने वाली कौम है। दुख के साथ कहूंगा, Pakistan की बुनियाद रखे रख दी गई थी जहां जब यहां पे पठान भाइयों ने आके मार मार के मुसलमान करना शुरू किया। Pakistan तो बनना था, एक हकीकत थी, नफरत भी होनी थी क्योंकि उन इन्वेडर्स ने मेजॉरिटी के ऊपर जो किया, नफरत होनी थी। उन्होंने ये लोगों को, हिंदुओं में बहुत जुल्म किया, नफरत भी होनी थी बजाय, लेकिन ये कम क्यों नहीं हो रही? इस नफरत को कंट्रोल क्यों नहीं किया जा रहा है? सिर्फ उसके पीछे एक ही वजह है, तालीम। तालीम और इकानमी दोनों इंटर रिलेटेड है। तालीम आपको सिखाती है कि जज्बात को कंट्रोल किस तरह करना है, वो बात नहीं करनी जो किसकी दिल आजारी करे, फेथ बेस नफरत नहीं करनी। फेथ हर, हर इंसान का एक अपना जाती।
दोस्तों आशा करता हूं कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और हमेशा की तरह Arzoo Kazmi जी और Sajid Tarar साहब का पूरा डिस्कशन और उनकी पॉजिटिव बातें आपको काफ़ी पसंद आई होंगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इसे लाइक और share ज़रूर कर दें और अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर ज़रूर बताएं। हमें आपके कमेंट्स का इंतजार रहेगा। और एक बार फिर चैनल पे नहीं है तो चैनल को subscribe कर दें ताकि हम आपके लेटेस्ट, इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल वीडियोस लाते रहें। तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसी किसी ज़बरदस्त वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।